दोस्तों, भगवान महादेव के बारे में हम सभी जानते हैं कि जब कोई भक्त सच्चे मन और सच्ची श्रद्धा से उनकी भक्ति करता है तो वे अपने भक्त पर बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं और उनकी इच्छा या मनोकामना को पूरी करते हैं। भगवान भोलेनाथ यानी महादेव को अपने भक्तों के साथ रहना भी बहुत अच्छा लगता है। आज की हमारी कहानी महादेव के एक ऐसे भक्त पर आधारित है जिसके साथ कुछ रोचक घटना घटी और उसका महादेव पर विश्वास और भी ज्यादा दृढ़ हो गया। दोस्तों, कहानी बहुत ही शानदार है, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज़ कहानी पूरी सुनिएगा और अंत तक बने रहिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। काफ़ी समय पहले की बात है, किसी गांव में महादेव का प्राचीन मंदिर था। उस मंदिर में दूर दूर से महादेव के भक्त उनके दर्शन के लिए आया करते थे। उस मंदिर में संत-महात्मा भी आकर ठहर जाया करते थे। उस मंदिर में आने वालों की देखभाल और खान-पान की सुविधाओं का इंतजाम मंदिर के पुजारी ही किया करते थे। उस पुजारी का नाम था नेतराम और वो मंदिर के पास ही एक पुराने मकान में रहा करता था। उसका एक बेटा था जो शहर में जाकर बस गया था और पत्नी कई साल पहले ही भगवान को प्यारी हो चुकी थी, इसीलिए नेतराम अपने घर में अकेला ही रहता था। नेतराम अपनी जवानी के दिनों से महादेव की भक्ति किया करता था और मंदिर में पुजारी के रूप में काम किया करता था। अब वो बूढ़ा हो चला था, मगर फिर भी मंदिर की देखभाल और साफ सफाई का पूरा काम अकेले ही किया करता था। उसके इस नेक काम में गांव के कई अन्य लोग भी अक्सर उसकी मदद कर दिया करते थे, इसलिए वो बहुत खुश था। एक बार नेतराम मंदिर से अपने घर की तरफ जा रहा था तो अचानक उसे दूर झाड़ियों में एक चमचमाती हुई चीज दिखाई दी। वो झाड़ियों के पास गया तो उसने देखा कि एक सोने का छोटा सा नाग था। उसे देखकर नेतराम ने सोचा कि शायद ये sone ka naag कोई श्रद्धालु बनवाकर मंदिर में चढ़ाने के लिए लाया होगा और गलती से ये यहाँ गिर गया होगा। बस यही सोचकर उसने उस सांप को उठा लिया और उसे घर ले आया। घर आकर उसने उस सोने के नाग को अपनी अलमारी में रखे अन्य गहनों के साथ रख दिया। कुछ दिन बाद अचानक शहर से बेटे का फोन आया और उसने कहा कि एक दो दिन के लिए वो शहर चला आए, घर में कोई उत्सव है और उसमें उसका शामिल होना जरूरी है। बेटे के इस फोन के बाद नेतराम मंदिर के बारे में सोचकर दुविधा में पड़ गया, मगर मजबूरी थी और जाना जरूरी था, इसीलिए वो चला गया। मगर जाने से पहले अपने महादेव से सौ बार माफी मांग कर गया। फिर एक दिन बीता, दो दिन बीते और कई दिन बीत गए इसी तरह, मगर नेतराम वापस लौटकर ही नहीं आया। उधर मंदिर की साफ सफाई और व्यवस्था का काम भी ठप पड़ गया था।
अचानक एक दिन नेतराम के घर में हैरत कर देने वाली घटना घटी। रात के अंधकार में एकाएक घर में रखी अलमारी खुली और उसमें से तेज रोशनी की किरणें फूट पड़ी। उस तेज प्रकाश में काले रंग का विशाल नाग फन फैलाकर फुफकारता हुआ बाहर आया। नाग उसमें से निकलकर दरवाजे की तरफ रेंगने लगा और फिर रेंगते हुए घर से बाहर निकल आया और फिर बाहर आकर उसने नेतराम का रूप धारण कर लिया। वो मंदिर का पुजारी नेतराम बन गया और फिर उसने मंदिर का सारा काम संभाल लिया। वो नाग मंदिर में नेतराम बनकर सारे काम करता रहा और कभी किसी को ये एहसास तक नहीं होने दिया कि वो नेतराम नहीं बल्कि एक नाग है। इस तरह पूरा महीना बीत गया और जब नेतराम घर लौटा और मंदिर गया तो मंदिर की साफ सफाई और व्यवस्था देखकर हैरान रह गया। उसने लोगों से पूछा कि भाई, मंदिर की साफ सफाई और व्यवस्था कौन देख रहा है? उसकी ये बात सुनकर लोग हंसने लगे और बोले, भाई नेतराम, ये काम तो तुम खुद ही कर रहे हो, फिर हमसे क्यों पूछ रहे हो कि ये काम कौन कर रहा है? कहीं नशे पत्ते में तो नहीं हो? ये सुनकर जब नेतराम ने लोगों को बताया कि वो तो एक महीने से बीमार पड़ा हुआ था और बेटे के पास शहर में रह रहा था, आज ही शहर से वापस लौटा है, तो सुनकर लोग दंग रह गए और असमंजस में पड़ गए कि नेतराम को शुरू में लोगों की बात पर तो यकीन ही नहीं हुआ, मगर जब सबने पूरा जोर देकर कहा कि उसने मंदिर की हालत देखी तभी उसे यकीन करना पड़ा और वो हैरानी और परेशानी का शिकार होकर अपने घर की तरफ चला गया। फिर घर जाकर अलमारी खोलकर देखी तो उसमें रखे सब गहने सही सलामत थे, मगर वो सोने का बना नाग गायब था। ये देखकर नेतराम चौंका और फिर सारा दिन इसी चिंता में डूबा रहा कि आखिर sone ka naag गया तो गया कहाँ। जरूर वो कोई चमत्कारी नाग था और ये सब उसी के कारण हुआ। फिर रात उसके साथ जो घटना घटी उसे देखकर वो और आश्चर्य में पड़ गया। आधी रात को अचानक ही उसके कमरे में तेज प्रकाश फैल गया और फिर एक विशाल नाग उसके ऊपर फन फैलाकर खड़ा हो गया। उसे देखकर नेतराम तो घबरा ही गया और डर के मारे कांपने लगा, मगर तभी उसे एक आवाज सुनाई दी और साक्षात महादेव प्रकट हुए और बोले, भक्त डरो मत, ये जो घटना हुई ये सब मेरी इच्छा से हुई। मुझे तुम्हारी बीमारी का पता था और मैं नहीं चाहता था कि तुम्हारी अनुपस्थिति में मंदिर की व्यवस्था में कोई बाधा आए, इसीलिए मैंने ये लीला रची। और ये कहकर महादेव अंतर्ध्यान हो गए। महादेव के दर्शन पाकर और उनकी चमत्कारिक लीला देखकर नेतराम गदगद हो गया और महादेव के प्रति उसकी भक्ति और श्रद्धा और भी ज्यादा बढ़ गई। दोस्तों, ये होती है महादेव की सच्ची भक्ति। आप क्या कहते हैं इस बारे में हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। महादेव के भक्त कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय अवश्य लिखें। चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एक लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।